हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल HansRaj study Material में। फ्रेंड्स, हम यहाँ बीईओ के लिए क्लास लेकर आते हैं। तीन क्लास हम पहले ही कर चुके हैं, आज हम लेकर आए हैं अपनी फोर्थ क्लास और इसमें हम पढ़ने वाले हैं राष्ट्रवाद के उदय के कारण, किन कारणों से राष्ट्रवाद को बढ़ावा मिला, वो क्या कारण रहे थे, उन सब के बारे में हम यहाँ आज पढ़ने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आप भी हमारी डेली क्लास ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि सारी क्लासेज के नोटिफिकेशन आपके पास टाइम से पहुंचते रहें। तो चलिए टाइम वेस्ट ना करते हुए हम शुरू करते हैं अपनी आज की वीडियो को। देखते हैं क्या-क्या कारण रहे हैं राष्ट्रवाद के उदय के। तो इसमें जो सबसे पहला कारण माना जाता है वो माना जाता है सामाजिक और धार्मिक सुधार आंदोलन, जिनके बारे में हमने इससे पहले जो चैप्टर था उसमें पढ़ा था कि सामाजिक और धार्मिक सुधार आंदोलन कौन-कौन से हुए हैं, उन सबके वही एक सबसे बड़ा कारण इसमें रहा है। देखिए, प्राचीन काल से लेकर आधुनिक काल में अंग्रेजों के आगमन तक भारतीय समाज और धर्म अनेक प्रकार की रूढ़ी और कुरीतियों से ग्रस्त था। विश्व समुदाय नए-नए विचारों के साथ प्रगति के पथ पर अग्रसर था, जबकि भारतीय समाज अपनी पुरानी मान्यताओं के अनुसार चलने के कारण विकास नहीं कर पा रहा था। तो इसीलिए राजा राममोहन राय, स्वामी दयानंद सरस्वती, रामकृष्ण परमहंस, स्वामी विवेकानंद, महादेव गोविंद रानाडे, गोपाल कृष्ण गोखले, देवेंद्रनाथ टैगोर, केशव चंद्र सेन, एनी बेसेंट, मौलवी सैयद अहमद, दादा भाई आदि अनेक धर्म और समाज सुधारक नेताओं का मार्गदर्शन प्राप्त हुआ और इन्होंने अपने अपने विचार रखे ताकि जो समाज में कुरीतियाँ व्याप्त हो चुकी हैं, कुरीतियाँ बढ़ चुकी हैं, उन्हें दूर किया जा सके। इनके मार्गदर्शन में हमारे समाज और धर्म से रूढ़िवादिता एवं कट्टरवादिता का निस्सरण हुआ और भारतीय समाज एकता के सूत्र में बंधकर अपनी राष्ट्रीय अस्मिता को बचाने में तत्पर हुआ। तो सबसे पहला कारण इसमें आता है धार्मिक और सामाजिक सुधार आंदोलन। इसके बाद आता है अंग्रेज सरकार, अंग्रेजी, अंग्रेजी शिक्षा का प्रसार, क्योंकि यहाँ पर अंग्रेजी शासन चल रहा था तो उन्होंने अपनी ही शिक्षा को यहाँ प्रचार प्रसार किया। इसके लिए अंग्रेजी शिक्षा के प्रचार प्रसार का यद्यपि भारतीय सभ्यता पर नकारात्मक प्रभाव भी हुआ, तथापि नए विचार एवं राजनीतिक जागरूकता की दिशा में उस समय यह अंग्रेजी शिक्षा अत्यंत ही सहायक सिद्ध हुई। अंग्रेजी शिक्षा के प्रचार प्रसार के कारण भारतीयों को Voltaire, Bentham, Burke, Mill, Green, John Stuart, Spencer, Lord Macaulay आदि की स्वतंत्रता और राष्ट्रवाद से संबंधित विचारों को जानने और समझने का मौका मिला। इन विद्वान दार्शनिकों ने लोकतंत्र के महत्व और लोगों की स्वतंत्रता की विशिष्टता को प्रकाशित तथा इनके विचारों से संपर्क होकर भारतवासी भी स्वाधीनता के आग्रही बने। तो इसकी अंग्रेजी शिक्षा जब उन्होंने प्रदान की तो उससे हमें जो अंग्रेजी दार्शनिक थे उनके विचारों को जानने का मौका मिला।
आगे आता है इसमें भारतीय विद्या का प्रसार। 19वीं शताब्दी में राधाकांत देव, विश्वनाथ नारायण मांडलिक, के टी तेलंग, रमेश चंद्र दत्त, हजार प्रसाद, <clears throat> हर प्रसाद शास्त्री, गोपाल भंडारकर आदि जैसे विद्वानों ने भारतीय विद्या के प्रचार प्रसार के लिए बहुत सारे प्रयास किए और भारतीय जनता के सामने के समक्ष इसके गौरवपूर्ण अतीत को प्रस्तुत किया। गौरवपूर्ण अतीत को नहीं जानने के कारण जो भारतीय थे उनमें हीनता की भावना उत्पन्न हुई थी और इसी हीनता की भावना ने उन्हें पराधीनता की बेड़ियों में जकड़े रहने के लिए बाध्य कर दिया था। सर विलियम जोन्स द्वारा स्थापित एशियाटिक सोसाइटी सत्रह सौ चौरासी से भी भारत की प्राचीन संस्कृति और सभ्यता तथा साहित्य को उजागर करने में काफ़ी सहायता मिली थी। मैक्स मूलर जैसे विदेशी तथा राजेंद्र लाल मित्र जैसे देसी विद्वानों ने भारत की प्रतिष्ठा को फिर से स्थापित किया और इससे क्या हुआ, इससे भारतीयों का जो स्वाभिमान फिर से जाग उठा और एकीकृत प्रयास से अपने गौरवपूर्ण अतीत को फिर से बहाल करने के लिए उनमें राष्ट्रीयता की भावना का विकास हुआ। नेक्स्ट आता है इसमें राष्ट्रीय साहित्य का निर्माण। कि आधुनिक भारत में राष्ट्रवाद के विकास में साहित्य की भूमिका बहुत ही महत्वपूर्ण रही है। 19वीं सदी में अलग अलग भाषाओं में साहित्य लिखा गया। 1860 में दीनबंधु मित्र ने नील दर्पण, 1880 में भारतेंदु हरिश्चंद्र ने भारत दुर्दशा, बंकिम चंद्र चटर्जी ने आनंद मठ, माइकल मधुसूदन दत्त ने मेघनाथ वध की रचना करके राष्ट्रीयता एवं स्वतंत्रता की भावना का संचार भारत के जनसाधारण में किया, लोगों को इनके बारे में बताया। इसके अतिरिक्त रविंद्रनाथ ठाकुर, मुंशी प्रेमचंद्र आदि की रचनाओं ने भी राष्ट्रीयता की भावना को लोगों में पैदा किया। इस समय दक्षिण भारत में तमिल में सुब्रमण्यम भारती आदि और मराठी में विष्णु शास्त्री चिपलूनकर, जी एच देशमुख, शिवराम महादेव परांजपे आदि की रचनाएँ भी प्रेरणा का स्रोत बनी और जनसाधारण में राष्ट्रीयता की भावना को जागृत करने के लिए का सर्वोत्तम माध्यम साहित्य ही रहा है। इस सच्चाई को जब भारत के साहित्यकारों ने अच्छी तरह से समझ लिया, तब राष्ट्रवादी साहित्य की रचना की जाने लगी और इससे भारतीयों में राष्ट्रीयता की भावना का संचार हुआ। नेक्स्ट आता है पत्रकारिता का विकास। किसी भी सभ्यता अथवा समाज के राजनीतिक विकास में निश्चित रूप से पत्रकारिता की भूमिका महत्वपूर्ण होती है। साहित्य की अन्य विधाओं में प्राचीन काल से समृद्ध रहे भारत में दुर्भाग्यवश पत्रकारिता का विकास बाद में हुआ, बाकी जगहों पर पहले ही हो चुका था। अगस्टस हिक्की के बंगाल गजट से भारत में पत्रकारिता की नींव पड़ी। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है यहाँ पर कि भारत में पत्रकारिता की नींव कब पड़ी थी, वो पड़ी थी अगस्टस हिक्की के बंगाल गजट से। और आरंभिक दौर में बंगाल में ही इसका विकास हो सका, लेकिन धीरे धीरे पूरे देश में इसका विकास हुआ।
Banga Darshan Sambad Prabhakar, Indian Mirror, Hindu Patriot, Amrit Bazar Patrika, Sulabh Samachar, Voice of India, Bombay Samachar, Indu Prakash, Udant Martand, Maratha Kesari, Hindu, Swadesh Mitram, Herald Advocate, Tribune आदि समाचार पत्रों ने लोगों में राष्ट्रीयता की भावना को विकसित करने के लिए कार्य किया है। देखिए, जो उदंत मार्तंड है ये हिंदी का पहला समाचार पत्र है। ये क्वेश्चन तो बहुत बार एग्जाम में पूछा भी जा चुका है। आगे देखते हैं, आगे का नेक्स्ट कारण रहा है शिक्षित भारतीयों में असंतोष। जो शिक्षित वर्ग था भारत का, उनमें असंतोष की भावना उत्पन्न हो गई थी और वो किस कारण से हुई है उसे देख लेते हैं। ईस्ट इंडिया कंपनी के शासनकाल में 1833 में चार्टर एक्ट तथा अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद ब्रिटिश शासन सीधे तौर पर ब्रिटिश सरकार के हाथों में चला गया था। जो भारत का शासन था वो ब्रिटिश सरकार के हाथों में चला गया और उसके बाद अठारह सौ अट्ठावन में घोषणा की गई थी कि योग्यता के आधार पर भारतीयों को भी उच्च पदों पर नियुक्त किया जाएगा, क्योंकि पहले भारतीयों को उच्च पद पर नियुक्ति नहीं दी जाती थी। लेकिन इसमें कहा गया कि योग्यता के आधार पर भारतीयों को भी उच्च पदों पर नियुक्ति दी जाएगी, लेकिन ये घोषणा केवल कागजों तक ही सीमित रही और उसे व्यवहारिक रूप नहीं दिया गया। तो इससे जो शिक्षित वर्ग था वो उनमें असंतोष उभरा और उन्होंने अनुभव किया कि जब तक वे पराधीन रहेंगे तब तक उनकी योग्यता की उपेक्षा की जाएगी और उन्हें उनकी योग्यता के अनुसार उच्च पद प्राप्त नहीं हो पाएगा। नेक्स्ट कारण आता है काले और गोरे का विभेद। अंग्रेजी शासन जब से भारत में आया था तभी से काले और गोरे की जो भावना थी वो उनमें थी। तो काले और गोरे के आधार पर हीनता एवं श्रेष्ठता की भावना का इन्होंने प्रचार किया है। <clears throat> जो अंग्रेज थे ये गोरों को सर्वश्रेष्ठ मानते थे और कालों को ये हीन मानते थे। इनका एकमात्र उद्देश्य था पाश्चात्य सभ्यता की श्रेष्ठता को स्थापित करना तथा पूर्वी सभ्यता को हीन साबित करना। इनका लक्ष्य भारतीयों को मानसिक रूप से कमजोर बनाकर उन पर शासन करना था। बाद में भारतीयों ने जब इस वास्तविकता को समझा तब अंग्रेजों से मुक्ति पाना और स्वाधीनता की स्थापना करने का उन्होंने उद्देश्य बना लिया। नेक्स्ट आती है विषम एवं दयनीय आर्थिक स्थिति। सोने की चिड़िया के नाम से प्रसिद्ध भारत को आधुनिक काल में अंग्रेजों द्वारा इतना लूटा गया कि वो आर्थिक दृष्टि से दिवालिया हो गया। अंग्रेजी सरकार ने कभी भी भारत की स्थिति, आर्थिक स्थिति को सही करने के लिए कोई भी कदम नहीं उठाया। भारत से सस्ते मूल्य पर वे कच्चे माल को प्राप्त करके और उसी माल से वस्तुएँ बनाकर महंगे दाम में भारत को ही बेचते थे। आयात शुल्क कम से कम कर दिया गया, जबकि निर्यात शुल्क मूल्य अधिक से अधिक कर दिया गया। इसे भारत की आर्थिक स्थिति और भी ज़्यादा खराब हो गई। इसी बीच भारत में जो अकाल पड़े इन पर सरकार ने कोई भी ध्यान नहीं दिया और जो यहाँ के भारतीय लोग थे उन्हें उन्हीं के हाल पर मरने के लिए छोड़ दिया।
आर्थिक दिवालियापन और अकाल के समय भी अंग्रेज़ी सरकार की उदासीनता ने भारतीयों की भावना को उद्वेलित किया और स्वतंत्रता प्राप्ति के लिए प्रेरित किया। नेक्स्ट आता है यातायात एवं संचार व्यवस्था का विकास। अंग्रेज़ों ने अपने शासनकाल में अपनी सुविधा के लिए यातायात और संचार व्यवस्था का विकास किया। इनकी व्यवस्था से भारतीयों को भी देश विदेश की गतिविधियों से अवगत एवं संपर्क स्थापित करने का मौका मिला। अब तक भारत के एक क्षेत्र के लोग दूसरे क्षेत्र के लोगों के साथ संपर्क में नहीं आए थे क्योंकि यातायात की सुविधाएँ उपलब्ध नहीं थी। परंतु जब से भारत में रेलवे, डाक एवं तार का विकास हुआ तब से भारत के सभी क्षेत्रों के लोग एक दूसरे के संपर्क में आए और उनके विचारों का आदान प्रदान होने लगा। इस आदान प्रदान से भारतीयों को व्यापक जीवन दृष्टि मिली और उन्होंने स्वाधीनता की प्राप्ति को अपने जीवन का चरम लक्ष्य निर्धारित कर लिया। अन्य देशों में स्वाधीनता आंदोलन की सफलता, जो अन्य देश थे उनमें स्वाधीनता आंदोलन चल रहे थे और उन्हें सफलता मिलना भी राष्ट्रवाद का एक प्रमुख कारण था। तो उनके इसके बारे में देखते हैं। 19वीं शताब्दी में विश्व के अनेक देश लगातार संघर्ष के बाद स्वतंत्रता प्राप्त करने में सफल रहे थे। फ्रांस, यूनान, संयुक्त राज्य अमेरिका, इटली आदि देशों को भी अपनी स्वाधीनता के लिए लंबी अवधि तक आंदोलन करना पड़ा था। इन देशों की स्वतंत्रता प्राप्ति की खबर जैसे ही भारतीयों को मिली तो वे भी अपनी स्वाधीनता आंदोलन के लिए प्रेरित हुए। उनके मन में भी ये भावना जागृत हुई कि हम भी स्वतंत्र हो सकते हैं और अंग्रेज़ों को हरा सकते हैं। आगे आता है इसमें राजनीतिक संगठनों का योगदान। जो राजनीतिक संगठन बने थे उन्होंने इसमें योगदान दिया। देख लेते हैं वो कौन-कौन से संगठन रहे हैं। भारत में राष्ट्रवाद के उदय में 19वीं सदी के राजनीतिक संगठनों की भूमिका सर्वाधिक उल्लेखनीय रही है। हिंदू मेला, पूना सार्वजनिक सभा, East Indian Association, Indian League, Indian Association, Hindu Mahajan Sabha, Presidency Association, British East India Society आदि जैसे राजनीतिक संगठनों ने क्षेत्रीय स्तर पर राष्ट्रीयता की भावना को विकसित करने में कार्य किया है। आगे आता है इल्बर्ट विधेयक। इल्बर्ट विधेयक क्या है इसके बारे में देखते हैं। <clears throat> ये देख लीजिए यहाँ से वायसराय लॉर्ड रिपन के शासनकाल में ही कानून विभाग के सदस्य सर सी पी इल्बर्ट ने एक विधेयक 1833 में प्रस्तुत किया। तो इल्बर्ट विधेयक कब आया था? ये आया था अठारह में। इस विधेयक के अनुसार भारत में रहने वाले यूरोपीय लोगों से संबंधित मुकदमों की सुनवाई का अधिकार भारतीय दंड अधिकारियों को भी प्राप्त होता है। लेकिन इल्बर्ट द्वारा प्रस्तुत इस विधेयक के विरोध में भारत में रहने वाले अंग्रेजों ने अपनी आवाज़ बुलंद की। उन्होंने इसका विरोध किया। अंग्रेजों ने भारतीय न्यायाधीश द्वारा अपने विरुद्ध मुकदमे की सुनवाई को अपना अपमान समझा।
इन अंग्रेज़ों ने लॉर्ड रिपन के विरुद्ध आंदोलन चलाने का निश्चय किया। अंग्रेज़ों के व्यापक विरोध के कारण लॉर्ड रिपन को प्रस्तावित विधेयक में परिवर्तन करना पड़ा, लेकिन जैसे ही उन्होंने परिवर्तन किया तो इसे भारतीयों ने मानहानि का प्रश्न बना लिया और ऐसा होना उचित भी था क्योंकि अपने ही देश में भारतीयों को इतना नीच समझा जाता था कि तमाम योग्यता और क्षमताओं के बावजूद भी उन्हें अंग्रेज़ों के समकक्ष नहीं माना जाता था। पराधीनता के कारण ही भारतीयों के साथ ऐसा अपमानजनक व्यवहार हो रहा था। इन परिस्थितियों को समझते हुए भारतीयों ने राष्ट्रीय एकता पर बल दिया और देश को स्वाधीन करने की दिशा में सकारात्मक प्रयास की आवश्यकता को महसूस किया। इल्बर्ट विधेयक ने भारतीयों की आँखें खोल दी और उनमें राष्ट्रीयता की भावना का संचार कर दिया। अब आगे आते हैं कांग्रेस के गठन से पहले की राजनीतिक संस्थाएँ। जब कांग्रेस का गठन हुआ था उससे पहले भारत में कौन-कौन सी राजनीतिक संस्थाएँ थी उनके बारे में देख लेते हैं। तो कांग्रेस के गठन से पहले बंगाल में इंडियन एसोसिएशन, बम्बई में प्रेसिडेंसी एसोसिएशन, मद्रास में हिंदू महाजन सभा और पूना में सार्वजनिक सभा कार्यरत थी। ये सभी संस्थाएँ राजनीतिक जागृति लाने का कार्य कर रही थी, किंतु इनका जो कार्य क्षेत्र था वो एक विशेष क्षेत्र तक ही सीमित था। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में भाग लेने वाले क्रांतिकारियों के परिजनों के साथ अंग्रेजी सरकार का व्यवहार बहुत ही निर्मम था। अठारह से अठारह में रानी विक्टोरिया के सम्मान में दिल्ली दरबार का आयोजन किया गया, जिसमें बहुत सारे पैसे, करोड़ों रुपए खर्च किए, लेकिन उस समय जो अकाल पड़ा था उसके लिए अंग्रेजों ने कोई भी ध्यान नहीं दिया। न्यायालयों में न्याय का स्थान अन्याय ने ले लिया और पुलिस के नृशंस और बर्बर व्यवहार से आतंक का माहौल स्थापित हो गया तथा अनावश्यक लगान वृद्धि के कारण जो किसान थे उनकी स्थिति बहुत खराब हो गई। रानी विक्टोरिया बार बार सुधारों की घोषणा तो करती ले, रही, लेकिन उन्होंने कोई भी सुधार नहीं किया। फिर राजनीतिक सुधार के लिए कार्यरत नेताओं और स्थानीय संस्थाओं ने राष्ट्रीय स्तर पर एकीकृत संस्था की आवश्यकता को महसूस किया और इस प्रकार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की नींव पड़ी। 19वीं सदी के पूर्वार्ध में भारत में जिन राजनीतिक संस्थाओं की स्थापना हुई उनका नेतृत्व मुख्यतः समृद्ध एवं प्रभावशाली वर्ग द्वारा किया गया था। इन संस्थाओं का स्वरूप स्थानीय या क्षेत्रीय था। इन्होंने विभिन्न याचिकाओं एवं प्रार्थना पत्रों के माध्यम से ब्रिटिश संसद के समक्ष कुछ मांगे रखी थी। वो मांगे क्या क्या थी इसे देख लेते हैं। ये मांगे थी प्रशासनिक सुधार, प्रशासन में भारतीयों की भागीदारी को बढ़ावा देना तथा शिक्षा का प्रसार।
आगे देखते हैं बंगाल में जो राजनीतिक संस्थाएँ थी उनके बारे में देख लेते हैं। बंगाल में राजनीतिक आंदोलनों के सबसे पहले प्रवर्तक थे राजा राममोहन राय। ये पाश्चात्य विचारों से प्रभावित व्यक्ति थे। इन्होंने ही सबसे पहले अंग्रेजों का ध्यान भारतीय समस्याओं की ओर आकृष्ट किया था। ऐसा माना जाता है कि 1836 के चार्टर एक्ट की अनेक उदारवादी जो धाराएँ आई थी वो इन्हीं के प्रयासों के कारण आई थी। लेकिन बंगाल में सबसे पहले जो राजनीतिक संगठन बनाने का श्रेय जाता है वो जाता है राजा राममोहन राय के सहयोगियों को, जब इन्होंने 1836 में बंग बंग भाषा प्रकाशक का प्रकाशक सभा का गठन किया। जुलाई 1838 में जमींदारों के हितों की रक्षा के लिए जमींदारी एसोसिएशन, जिसे लैंड होल्डर्स एसोसिएशन के नाम से भी जाना जाता है, का गठन इन्होंने किया। जमींदारी एसोसिएशन भारत की पहली राजनीतिक सभा थी जिसने संगठित राजनीतिक प्रयासों का शुभारंभ किया। इसने ही सर्वप्रथम अपने उद्देश्यों की पूर्ति के लिए संवैधानिक प्रदर्शन का मार्ग अपनाया था। इसके बाद अठारह में एक अन्य राजनीतिक सभा थी बंगाल ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी। इसका उद्देश्य था लोगों में राष्ट्रवाद की भावना को जगाना तथा राजनीतिक शिक्षा को प्रोत्साहित करना। सोसाइटी ब्रिटिश शासन के प्रभाव से समाज के सभी वर्गों के लोगों की कठिनाई एवं दुखों पर विचार करके उनके समाधान ढूँढने का प्रयत्न करती थी। अठारह सौ इक्यावन में जमींदारी एसोसिएशन तथा बंगाल ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी का आपस में विलय हो गया और इन दोनों के मिलन से एक नई संस्था बनी। वो कौन सी थी? वो थी ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन का गठन हुआ था। इसने ब्रिटेन की संसद को एक प्रार्थना पत्र भेजकर अपील की कि उसके कुछ सुझाव को कंपनी के नए चार्टर में सम्मिलित किया जाए। और सुझाव कौन कौन से थे? वो थे लोकप्रिय उद्देश्यों वाली पृथक विधायिका की स्थापना, उच्च वर्ग के नौकरशाहों के वेतन में कमी, नमक कर, आबकारी कर एवं डाक डाक शुल्क में समाप्ति। एसोसिएशन के इन सुझाव को कुछ हद तक सफलता मिली जब अठारह सौ तिरपन के अधिनियम द्वारा गवर्नर जनरल की विधायी परिषद में कानून निर्माण में सहायता देने के लिए छह नए सदस्यों को मनोनीत करने का प्रावधान किया गया। इसके बाद अठारह में दादा भाई नौरोजी ने लंदन में ईस्ट इंडिया एसोसिएशन का गठन किया। इसका उद्देश्य भारत के लोगों की समस्याओं और मांगों से ब्रिटेन को अवगत कराना था तथा भारतवासियों के पक्ष में इंग्लैंड में जन समर्थन को तैयार करना था। कालांतर में भारत के विभिन्न भागों में इसकी शाखाएँ खुल गई थी। अठारह में शिशिर कुमार शिशिर कुमार घोष ने इंडियन लीग की स्थापना की। इसका उद्देश्य लोगों में राष्ट्रवाद की भावना को जागृत करना तथा राजनीतिक शिक्षा को प्रोत्साहन देना था।
शीघ्र ही इंडियन लीग की का स्थान इंडियन एसोसिएशन ऑफ कलकत्ता ने ले लिया। इसकी स्थापना कब हुई थी? अठारह में। सुरेंद्र नाथ बनर्जी एवं आनंद मोहन बोस इनके प्रमुख नेता थे। ये दोनों ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन की संकीर्ण एवं जमींदार सार्थक नीतियों के विरुद्ध थे। इंडियन एसोसिएशन ऑफ कलकत्ता भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पूर्ववर्ती संस्थाओं में से एक महत्वपूर्ण संस्था थी। इनके उद्देश्य क्या थे? इनके उद्देश्य देख लेते हैं। तत्कालीन राजनीतिक व्यवस्था के संदर्भ में सशक्त जनमत तैयार करना और दूसरा उद्देश्य था एक साझा राजनीतिक कार्यक्रम हेतु भारतवासियों में एकता की भावना को स्थापित करना। एसोसिएशन की शाखाएँ बंगाल के अनेक स्थानों तथा बंगाल से बाहर भी खोली गई। एसोसिएशन ने निम्न आय वर्ग के लोगों को आकृष्ट करने के लिए अपनी सदस्यता शुल्क काफ़ी कम रखा था। तो ये सब थी बंगाल में कौन कौन सी राजनीतिक संस्थाएँ थी। अब आता है बम्बई में कौन कौन सी राजनीतिक संस्थाएँ थी। बम्बई में सबसे पहले राजनीतिक संस्था थी बॉम्बे एसोसिएशन। इसका गठन हुआ था 26 अगस्त अठारह को कलकत्ता ब्रिटिश इंडिया एसोसिएशन के नमूने पर किया गया था। इसका उद्देश्य था भेदभावपूर्ण सरकारी नियमों के विरुद्ध सरकार को सुझाव देना तथा विभिन्न बुराइयों को दूर करने हेतु सरकार को ज्ञापन देना। अठारह सौ सड़सठ में महादेव गोविंद रानाडे ने पूना सार्वजनिक सभा बनाई। इसका उद्देश्य सरकार और जनता के मध्य सेतु का कार्य करना था। अठारह में बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन बनाई गई, जिसका श्रेय सैयद बदरुद्दीन तैयब जी, फिरोज शाह मेहता एवं कीटी तैलंग को जाता है। इसके बाद आती है मद्रास में कौन कौन सी संस्थाएँ थी। कलकत्ता की ब्रिटिश इंडिया एसोसिएशन की शाखा के रूप में मद्रास नेटिव एसोसिएशन का गठन किया गया, किंतु ये ज़्यादा प्रभावी नहीं हो सका। मई अठारह सौ चौरासी में एम वीरा राघवाचारी, वी सुब्रमण्यम अय्यर एवं पी आनंद चार्लू ने मद्रास महाजन सभा का गठन किया। इस सभा का उद्देश्य स्थानीय संगठन के कार्यों को समन्वित करना था। कांग्रेस से पूर्ववर्ती अभियान क्या क्या चले हैं? भारतीय राजनीतिक परिदृश्य पर अखिल भारतीय कांग्रेस के अभिक्षय से पूर्व इन राजनीतिक संस्थाओं ने अनेक आंदोलन चलाए हैं, जो कि इस प्रकार है। देख लेते हैं कि कौन कौन से चलाए हैं। अठारह में चलाया था कपास पर आयात शुल्क आरोपित करने के विरोध में। सरकारी सेवाओं के भारतीयकरण हेतु अठारह सौ अठहत्तर उनासी में। लॉर्ड लिटन की अफगान नीति के विरोध में। नेक्स्ट चलाया था सशस्त्र अधिनियम अठारह सौ अठहत्तर के विरोध में। वर्नाकुलर प्रेस एक्ट अठारह सौ अठहत्तर के विरोध में। स्वयंसेवक सेना में प्रवेश के अधिकार के समर्थन में। नेक्स्ट था प्लांटेशन लेबर एवं इंग्लैंड इमिग्रेशन एक्ट के विरोध में। इसके बाद इल्बर्ट बिल के समर्थन में, राजनीतिक प्रदर्शनों हेतु अखिल भारतीय कोष की स्थापना के समर्थन में, ब्रिटेन में भारत का समर्थन करने वाले दल के लिए मतों हेतु तथा भारतीय सिविल सेवा में प्रवेश की न्यूनतम आयु कम करने के समर्थन में। तो ये कुछ यहाँ पर अभियान चलाए गए हैं जो कि कांग्रेस से पहले चलाए गए थे। इंडियन एसोसिएशन ने इस संबंध में अखिल भारतीय प्रदर्शन किया, इसे ही भारतीय सिविल सेवा प्रदर्शन के नाम से भी जाना जाता है। तो ये थी कुछ संस्थाएँ जिनके बारे में यहाँ बताया था और राष्ट्रवाद के उदय के क्या-क्या कारण रहे हैं वो सब हमने यहाँ देखा। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट पार्ट में हम लेकर आएंगे जो स्वतंत्रता संघर्ष की शुरुआत हुई थी उसका प्राथमिक चरण क्या रहा है और प्राथमिक चरण में कौन-कौन से संघर्ष हुए हैं उनके बारे में हम डिटेल से इसके नेक्स्ट पार्ट में पढ़ने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, आपको हमारी वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर पसंद आती है तो लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। चलिए मिलते हैं हम नेक्स्ट टॉपिक में।